1689 में आजवे के दिन स्कॉट्लेंड में डंकल्ट का युद्ध हुआ 1790 में आजवे के दिन जकलनल मिडोस की अक्वाई में बृटेन की सेना ने तमलनाडु के डिंडी गुल पर कबजा किया 1842 में आजवे के दिन तस्मानिय के शहर होवर्ट की स्थापना हुई 1914 में आज़े के देन जर्मनी की सेना ने बेलशियम के टैमेंस पर कबजा किया 1915 में आज़े के देन प्रथम विश्व युद में इटली ने तुर्की के विरोध युद की खोशना की 1931 में आज़े के देन पंडित विश्णू दिगंबर का निधन कुआ 1938 में आज़े के दिन इटली में सारजनिक और माध्यमेक वित्यालों में यहुदी शिक्षकों के पढ़ाने पर प्रतिबंद लगा 1969 में आज़े के दिन इरान, तुर्की, पाकिस्तान तथा ब्रिटेन के सहीयोग से सिंटो नामक संगठन की स्थापना हुई 1963 में आज़े के दिन बौध मंदरी में चापे के विरोध में दक्षिन वियत नाम में मार्शल लौकी खूशना हुई 1965 में आज़े के दिन रोमानिया में सम्विधान लागु हुआ 1972 में आज़े के दिन भारत में वन्य जीव सनरक्षन कानून पारित हुआ 1982 में आज़े के दिन स्विजरलैन के किंग सोभूशा द्वित्य का निधन हुआ 1983 में आज़े के दिन फिलिपिंस में विपक्षी नेता बैनिगनो अकीनो की हत्या हुई 1986 में आज़े के दिन दुनिया के सबसे तेज धावक उसेन वोट का जमेका में जन हुआ बोट तीन बार उलम्पिक स्वंड पदक विज्वेता हैं वर्ष 1984 में कार्ल्स लुईस के बाद 2008 के ग्रिश्मकालिन उलम्पिक की तीनों दोडे जीतने वाले और तीनों दोडों में विश्वरिकॉर्ड बनाने वाले बोट पहले व्यक्ति बन गए इसके साथ ही वो वर्ष 2009 में 100 मीटर और 200 मीटर स्पर्था में उलम्पिक खताब पाने वाले भी पहले व्यक्ति बने 1991 में आज़े के दिन लात्विया ने सोवियत संग से आसाथ खोने की खोशना की 1993 में आज़े के दिन मास और ब्जर्वर के साथ नासा का संपर्क तूटा 2006 में आज़े के दिन प्रसित शेहनाई वादक उस्ताद बिसमिल्ला खान का निधन हुआ उन्हें वश 2001 में भारत के सर्वुच सम्मान भारत रत्म से सम्मानित किया गया वो तीसरे भारती संगीतकार थे जोने भारत रत्म से सम्मानित किया गया है